दोस्तो हर एक नो जवान युवा का सपना होता है एक अच्छी muscles बनाना एक बड़े muscles बनाना एक बड़े बाई सब बनाना और आप सबी को पता है बड़े muscles work out और मेनल से बनते हैं और उससे भी ज़्यादा important है आपका diet और nutrition प्रोटीन पाउडर कितना important हो जाता है यानि protein कितना important हो जाता है आपकी muscles को बढ़ाने के लिए तो friends आज का जो topic है वो protein से related है जिस तरह से हमारे सरीर को vitamin और minerals की जरुवत होती है उसी तरह protein भी important होता है तो friends आज का जो video है वो protein powder से related है आपको protein powder कब लेना चाहिए जिससे आपकी muscles effective होगी और आपकी muscles का size है और gain होगा जो normal इंसान होता है उसको कम protein की जरुत होती है और जो workout करता मेनत करती है उसको ज़्यादा protein की जरुत होती है तो आपको protein powder कब लेना है कैसा लेना यह बहुत ज़्यादा important है बहुत सारे लोग क्या है अपनी diet से जो है protein नहीं ले पाते हैं उनके पास उतना time नहीं हो पाता है जो आप अपने लिए food बना सकते हैं लेकिन वो protein powder उसकी कमी दूर कर लेता है protein powder में लगबख 30-35 gram protein मिल जाता है एक scoop में minimum 25-30 gram तो मिल जाता है कोई भी protein powder आप लेते हो तो अब यहाँ पे friends जो है बहुत सारे लोग अपनी diet से protein नहीं ले पाते हैं और उनके पास समय नहीं हो पाता है कि अपनी diet से protein ले ले चिकन बना ले या कुछ vegetable बना ले लेकिन आज के जो वीडियो है वो protein powder से related है अगर आप भी अपनी muscles बनाना चाते हैं और आपको सही knowledge होना चाहिए protein powder कब लेना चाहिए जिससे आपकी muscles में लगे तबी तो बनेगी बहुत सारे लोग पी तो लेते हैं workout तो कल लेते हैं मेनत कल लेते है protein powder पी लेते हैं लेकिन क्या है उनको effective नहीं मिल पाता है आपकी जानकारी के लिए बता दू फ्रेंट जो normal इंसान होता है उसको जो protein की जरौत होती है daily allowances के आधारपद 0.36 gram protein होता per pound और जो workout करता है उसको 0.70 की जरौत होती है per pound protein की यानि आपके weight के अनुसार protein powder आपको लेना है मतलब आपके weight के अनुसार जो ह कैसे सदेंबर में protein की जरौत होती है अब बात करते हैं protein powder कब ले बहुत सारे लोग को बोलते हैं वरकाउड के बाद लेना चाहिए और बहुत सारे जो लोग बोलते हैं गिफोर वर्काउट जो है प्रोटिन पाउडर दिया था और कुछ लोगों को आफ्टर वर्काउट जो है प्रोटिन पाउडर दिया था उसके बाद जो है पता चला रिजल्ड में जिन लोगों ने वर्काउड के बाद प्रोटिन पाउडर लिया उनकी जो मसल से वो जल्दी recovery हुई है उनके जो cells टूड जाते है during the workout के दोरान उनकी जल्दी से repair हो गिये थे protein powder लेने के बाद तो यहाँ पर यहाँ साबित होता है friends आपको जो protein powder है workout के बाद लेना है अगर आप workout से पहले लेते हैं तो उसको उतना effective नहीं होता आपकी जो muscles से उतनी जल्दी recovery नहीं होती है अगर आप workout के बाद protein powder लेते हैं तो आपकी muscles है वो जल्दी से recovery होती है जो आपके cells टूड जाते है क्योंकि protein ऐसा बना होता है उसके अंदर isolate होता है वे protein होता है जो हमारी body को तुरंत nutrition देता है तो आप जो है protein powder workout के बाद ले तबी आपके muscles जल्दी से बन पाएगे तो फ्रेंट ये था वीडियो अगर अच्छा लगा तो प्लीज लाइक कर दीजे कमेंट कर दीजे इसी तरह वीडियो पाने के लिए चैनल को करेगा जय हिंद वंदे मात्रा